Hello students, quadratic equation के इस लेक्चर में हम एक नया टॉपिक पढ़ेंगे जिसका नाम है range of quadratic equations. Range of quadratic equation का मतलब एक Quadratic इक्वेशन की मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू क्या हो सकती है। इससे पहले हम क्वाड्रेटिक के काफी सारे टॉपिक कवर कर चुके हैं, nature of root, sign of quadratic expression, quadratic inequality. ये भी उन्हीं में से एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि आपके पास वही एक बेसिक Quadratic एक्सप्रेशन दे दिया a x square plus b x plus c, जिसमें a b c real number को बिलोंग करते हैं and coefficient of x square that is a can not be equal to zero. इस Quadratic एक्सप्रेशन की रेंज कैसे निकालेंगे, ठीक है। तो रेंज हम दो तरह से बात करेंगे इसमें। एक बार हम रेंज निकालेंगे जब हमारा x रियल नंबर को बिलोंग कर रहा है, मतलब x की कुछ भी वैल्यू हो सकती है, कुछ हमें रिस्ट्रिक्शन नहीं दी हुई। For any value of x, x should be real. आप उसकी रेंज बताओगे, मतलब मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू बताओगे। अच्छा, वो स्टार्ट करने से पहले आपको फिर वही तीन ग्राफ पता होने चाहिए ए की डिपेंडेंसी पे। आपको पता है कि अगर ए पॉजिटिव है तो क्या तीन पॉसिबिलिटीज हो सकती है। ए अगर पॉजिटिव है या तो ग्राफ ऐसे बनेगा क्वाड्रेटिक का, या ग्राफ ऐसे बनेगा, या फिर ग्राफ ऐसे बनेगा। इन तीनों ही केसेस में आप जरा ध्यान से देखो, आपको मिनिमम वैल्यू तो मिल रही है, मिनिमम वैल्यू, लेकिन अगर मैं बात करूं मैक्सिमम की, इट इज नॉट डिफाइंड। तो उस सिचुएशन में हमारे पास जो मिनिमम वैल्यू है ग्राफ पे, आपको मैंने एक साइन ऑफ Quadratic एक्सप्रेशन जब पढ़ाया था लेक्चर, तो उसमें पूरा डिराइव करके दिखाया था कि a x square plus b x plus c एक पैराबोला रिप्रेजेंट करता है जिसका वर्टेक्स है minus b upon two a comma minus d upon में फोर ए। अच्छा, ये आप सब जानते हो, ये एक्स की वैल्यू है और ये फंक्शन की वैल्यू है, मतलब वाई की वैल्यू। तो अगर मैं बात करूं मिनिमम वैल्यू कितनी है फंक्शन की, minus d upon four a. अच्छा, इस सिचुएशन में जीरो है, इस सिचुएशन में भी minus d upon four a है। तो मिनिमम वैल्यू आपकी minus d upon four a है और मैक्सिमम वैल्यू की अगर बात करूं तो इनफाइनाइट है, इनफाइनाइट, मैक्सिमम वैल्यू तो इनफाइनाइट है ना। अच्छा, आप बोलोगे यहाँ पे तो जीरो है तो यहाँ पे डिस्क्रिमिनेंट भी तो जीरो होता है, तो अगर मैं डिस्क्रिमिनेंट को जीरो रखूंगा तो ये वैल्यू जीरो हो गई। अल्टीमेटली हमें बताया जा रहा है कि अगर ए पॉजिटिव है, ए पॉजिटिव है तो तीनों केसेस में से कुछ भी हो सकता है ये, no real roots, equal roots, real and distinct roots, तीनों ही पॉसिबिलिटीज में फंक्शन की मिनिमम वैल्यू तो minus d upon four a है, जो हम कह सकते हैं कि y coordinate of the vertex of parabola, और maximum value is not defined, infinity. तो ये आपको ध्यान रखना है। इसी तरह से अगर ए नेगेटिव है, इसी तरह से अगर ए नेगेटिव है तो उसमें तीन पॉसिबल केसेस कौन कौन से थे? ये वाला हो गया केस आपका, फिर ये वाला केस हो गया, बहुत बार बात हो चुकी है इस बारे में, ये केस हो गया। अच्छा, फिर वही वर्टेक्स तो सेम ही रहेगा ना, minus b upon two a और minus d upon four a. तो इस केस में आप मैक्सिमम वैल्यू तो डिफाइन कर पा रहे हो, पर मिनिमम वैल्यू कितनी नीचे आ जाएगी वो डिफाइन थोड़ी कर सकते हो, वो तो माइनस इन्फिनिटी की तरफ जा रही है वैल्यू। तो इस केस में, इस केस में आपके पास मिनिमम वैल्यू की अगर मैं बात करूं तो माइनस इन्फिनिटी है और maximum value again same minus d upon four a close into. तो ये रेंज है, f x belongs to this value. तो अगर मैं बात करूं आपसे कि एफ एक्स की, एफ एक्स की इस सिचुएशन में मिनिमम वैल्यू कितनी है, आप बोलोगे माइनस इन्फिनिटी। इस सिचुएशन में फंक्शन की, फंक्शन की मैक्सिमम वैल्यू कितनी है, आप बताओगे minus d upon four a. अच्छा, इसके बाद यहां पे ये चीज रह गई थी, फंक्शन की मिनिमम वैल्यू कितनी डिफाइन कर पा रहे हो आप, minus d upon four a, और मैक्सिमम वैल्यू कितनी डिफाइन कर पा रहे हो, इनफाइनाइट, इस तरह से। ठीक, तो ये Quadratic इक्वेशन की रेंज की मैंने कुछ कॉन्सेप्ट आपको बताए, उन्हीं को रिलेट किया जो कॉन्सेप्ट हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। अब जरा इनको अप्लाई करके देखते हैं कैसे अप्लाई कर सकते हैं। जैसे आपको एक सिंपल सा क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन दे दिया और उसका बोला है कि मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू, क्योंकि at a time given expression का आप मैक्सिमम या मिनिमम वैल्यू बता सकते हो फाइनाइट केस में। तो हम यहाँ पे देखेंगे कि कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर वो तो आपको 4 दिख रहा है, पॉजिटिव है, तो हम पहले से ही 3 केसेस हमारे फिल्टर हो गए। अब हमें पता है कि 3 ही पॉसिबिलिटीज है 6 में से। डिस्क्रिमिनेंट हमने निकालने की कोशिश करी तो वो होता है आपका b square minus four a c, बहुत ही basic formula, minus twelve square minus four, a आपके पास 4 है और सी आपके पास 15 है। ये हो गया 144 और 15 62 40 हो गया। ये वैल्यू आ गई माइनस नाइन्टी सिक्स, डी नेगेटिव आ रहा है, नो रियल रूट्स। इस सिचुएशन में, इस सिचुएशन में आपके पास कौन सा ग्राफ बन रहा है, ये वाला, ए पॉजिटिव है, डी नेगेटिव है। उस सिचुएशन में मैक्सिमम वैल्यू कितनी, not defined. Maximum value को आप डिफाइन नहीं कर सकते, मिनिमम वैल्यू आप डिफाइन कर सकते हो। तो मिनिमम वैल्यू की अगर मैं बात कर रहा हूं फंक्शन की, तो वो कितनी है, माइनस डी अपॉन में फोर ए, माइनस डी कितना निकाला आपने, minus ninety six, D minus ninety six है, ए कितना आपके पास 4, तो ये आ गया ninety six by sixteen, six हो गया। फंक्शन की मिनिमम वैल्यू तो 6 हो गई। अच्छा कब, जब एक्स की वैल्यू कितनी है, minus b upon two a, तो minus b upon two a, minus b कितना आपके पास, माइनस ट्वेल्व है, और टू इंटू फोर, तो ये वैल्यू आ गई आपके पास twelve by eight, that is three by two. तो फंक्शन की मिनिमम वैल्यू तो आपकी 6 है when x is three by two. और अगर मैं बात करूं मैक्सिमम वैल्यू की, maximum value is not defined, minimum value is six when x is equal to three by two. तो इस तरह से आप डिफाइन करते हो एक गिवन क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन की मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू, इस तरह से डिफाइन करते हो। केसेस पकड़ लिया आपने, केसेस पकड़ लिए, ए पॉजिटिव के तीन केस है, ए नेगेटिव के तीन केस है। जितने भी पॉजिटिव वाले तीन केस है उन सब में मिनिमम वैल्यू आपके पास minus d upon four a है, और अगर ए नेगेटिव है तो maximum value minus d upon four a है। एक केस उसका देख लेते हैं, ये देखो आप, ठीक है। इसमें आपके पास coefficient of x square minus three है, मतलब ए की वैल्यू माइनस थ्री है, नेगेटिव है, और डिस्क्रिमिनेंट निकाला हमने b square minus four a c, शुरू कर दिया वर्किंग अपनी, b square minus four a minus three है, सी माइनस फोर है, ये हो गया ट्वेंटी फाइव माइनस कितना हो गया आपके पास ये ट्वेल्व और ये फोर्टी एट है ना, तो ये आ गया minus twenty three, again d negative आ रहा है, डी नेगेटिव आया। अब कौन सा केस बन रहा है ये, ए भी नेगेटिव है डी भी नेगेटिव है, तो इस सिचुएशन में ये वाला केस बन रहा है, ए नेगेटिव मतलब downward parabola, d negative, no real roots. इसकी आपको मैक्सिमम वैल्यू पता है, मिनिमम नहीं पता, तो फंक्शन की मैक्सिमम वैल्यू क्या है, again using the same formula minus d upon four a हमें आंसर मिलेगा। तो माइनस डी कितना है, डी आपके पास माइनस ट्वेंटी थ्री है और ए कितना आपके पास माइनस थ्री, तो ये आपके पास मिल गया minus twenty three by twelve. ये फंक्शन की आपको मैक्सिमम वैल्यू मिल गई, ठीक है, minus twenty three by twelve. और कब, जब एक्स की वैल्यू कितनी है, same minus b upon two a use करोगे आप, तो माइनस बी कितना है फाइव है और ए कितना है माइनस थ्री, तो एक्स आ गया आपके पास फाइव बाय सिक्स पॉजिटिव। अब अगर मैं बोलूं मिनिमम वैल्यू डिफाइन कर दो आप, तो आप बोलोगे it is not defined, not defined. तो minimum value is not defined, maximum value is minus twenty three by twelve when x is five by six. Clear हुआ? बहुत इजी टॉपिक है, लेकिन पता होना चाहिए आपको, ये कई बार आ जाता है एग्जाम में क्वेश्चन इस पे बेस्ड, ठीक है। देखते हैं आगे। अब ये तो बहुत सिंपल थे, क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन सिंपल दिया हुआ था आपसे, मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू डिफाइन करने के लिए बोल रहा था। आगे वाले क्वेश्चंस में थोड़ा सा कॉन्सेप्ट चेंज कर रहा है। एक पॉलिनोमियल दे दिया p x a x square plus b x plus eight is a quadratic polynomial, ठीक है। If the minimum value of p x is six when x is equal to two, find the value of a and b. अब देखो यहाँ पे ए का अभी हमें कुछ पता नहीं है कि ए पॉजिटिव है नेगेटिव है, तो हमने ऐसे ही एज्यूम किया कि ए पॉजिटिव है, ए पॉजिटिव है, मिनिमम वैल्यू है, मिनिमम वैल्यू है, डी मैं नहीं निकाल सकता क्योंकि ए और बी अभी अननोन है, ना मुझे ए पता ना डिस्क्रिमिनेंट में निकाल सकता। हमने एक रफ एक केस कंसिडर करा कि मिनिमम वैल्यू की बात कर रहा है, मिनिमम वैल्यू की बात कर रहा है तो ऑब्वियसली ए तो पॉजिटिव होगा क्योंकि ए नेगेटिव होता है, ए नेगेटिव होता है तो मैक्सिमम वैल्यू मिलती है, तो मिनिमम वैल्यू तो ए पॉजिटिव पैराबोला बनेगा तो ऊपर ही, बनेगा ऊपर। और अगर मान के चलते हैं मिनिमम वैल्यू अगर पी एक्स की सिक्स है, किस पे, जब एक्स के लिए टू है, जब एक्स के लिए टू है तो फंक्शन की मिनिमम वैल्यू सिक्स है। ये हमने एक आइडिया ले लिया, ठीक है। अब चाहे ये ग्राफ दो पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहा है या टच कर रहा है, टच तो नहीं करेगा क्योंकि मिनिमम वैल्यू सिक्स बोल दी ना, हाँ तो ठीक है, ये तो ऊपर ही बनेगा क्योंकि मिनिमम वैल्यू सिक्स बोल रहा है, तो अब तो बिल्कुल ही क्लियर हो गया। मिनिमम वैल्यू अगर पॉजिटिव आ रही है तो वो ऊपर ही तो बनेगा ना, तो ये नीचे आएगा ना ये एक्स एक्सिस को टच करेगा। तो इस सिचुएशन में ग्राफ हमने बिल्कुल परफेक्टली बना लिया, ठीक है। पता चल गया कि ए पॉजिटिव है हमारा। अब देखो at x equal to two, at x equal to two, P at two कितना होगा polynomial, a into two square plus b into two plus eight. और पी एट टू, टू पे फंक्शन के लिए कितनी दी हुई है, सिक्स। तो एक इक्वेशन तो आपको यहां से मिल गई, four a plus two b, अच्छा एट उधर चला गया माइनस टू, टू हमने कॉमन ले लिया तो two a plus b equal to minus one, ये इक्वेशन वन आ गई, ये इक्वेशन वन आ गई, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे क्या कहता है कि देखो मिनिमम वैल्यू आपकी एग्जिस्ट कहाँ करती है, मिनिमम वैल्यू आपकी याद करो वर्टेक्स जो होता है वो minus b upon two a comma minus d upon four a होता है। तो ये जो एक्स कोऑर्डिनेट है ये तो आपको दिया हुआ है, minimum value, minimum value of P x is at x equal to two, और हमें पता है कि मिनिमम वैल्यू किस पे एग्जिस्ट करती है, minus b upon two a पे एक्स की वैल्यू, तो इसका मतलब minus b upon two a की वैल्यू कितनी दी हुई है आपको, टू दी हुई है। तो आपको क्या मिल गया, minus b equal to four a मिल गया, या आप कह सकते हो बी की वैल्यू माइनस फोर ए हो गई। क्लियर। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। इक्वेशन वन हमने कंसिडर किया, two a plus b equal to minus one, equation one मैंने कंसिडर कर लिया, बी की वैल्यू मैंने यहाँ पे माइनस फोर ए प्लेस कर दी, माइनस वन, यहाँ पे आ गया minus two a equal to minus one, a की वैल्यू आपकी हाफ आ गई, ठीक है, ए की वैल्यू आपकी हाफ आ गई। अब बी निकालना है तो आपको पता two a equal to one, तो b two a plus b equal to minus one है, अच्छा टू ए की वैल्यू वन है तो बी आपके पास माइनस टू आ गया। आपसे ए और बी तो पूछा बस, सॉल्विंग एक बार देख लेना, ठीक है, कर दिया बस मैंने। आपका वर्टेक्स का जो एक्स कोऑर्डिनेट होता है वो तो आपको गिवन था, मिनिमम वैल्यू टू पे थी, तो ये हमारे पास minus b equal to four a हो गया, तो बी की वैल्यू माइनस फोर ए, यहाँ पे बी की value minus four a substitute की, सॉल्व करके हमारे पास ए मिल गया, ए को वापस सब्सटीट्यूट किया तो बी मिल गया, ठीक है। ये है देखो मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू का क्वेश्चन ऐसे ही बन सकता है, ठीक है। आप मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू निकाल रहे थे, इस बार उसने आपको वैल्यू दे दी और कुछ कॉन्स्टेंट्स इन्वॉल्व करके उसकी वैल्यू पूछ ली आपसे। चलो और देखते हैं और क्या लेवल बन सकता है इसमें, ठीक है। अब देखो ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इस बार आपको देखो दो अलग अलग क्वाड्रेटिक दिए और इनइक्वालिटी में दे दिए। Minimum of this quadratic polynomial is greater than maximum of this quadratic polynomial. आपको प्रूव करने के लिए कुछ दे दिया। देखो पहला मैं क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल को ऐसे पी एक्स से डिनोट कर रहा हूं, देखते हैं जरा। एक्स का square plus a minus b x plus one minus a minus b. देखो इसमें साफ दिख रहा है कॉफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर, अगर मैं कैपिटल ए से वन ले लूं positive, coefficient of x square हमारे पास यहाँ पे वन है, है ना। तो ये हमारे पास कौन सा वाला केस हो गया, पहले वाला केस हो गया जिसमें हमारा पैराबोला ऊपर की तरफ बनता है, तो उसमें मैं मिनिमम वैल्यू डिफाइन कर पाता हूं। तो पी एक्स की इस सिचुएशन में मिनिमम वैल्यू क्या होगी, आप सोचो। माइनस डी अपॉन में फोर ए। अच्छा यहाँ पे मैं डी वन ले रहा हूं, रीजन क्योंकि दो है ना अलग अलग, डिस्क्रिमिनेंट वन ले लिया पहले का और four into a minus d upon में four a using same formula, minus d one, अभी डिस्क्रिमिनेंट निकाला नहीं है, ए कितना आपके पास वन है, तो माइनस डी वन अपॉन में फोर आ गया, ठीक है। दूसरा पॉलिनोमियल को मैंने जी एक्स से डिनोट कर दिया, जी एक्स है मेरे पास minus x square plus a plus b x minus one plus a plus b, ठीक है। देखते हैं अब इसमें ए जो दिया हुआ है इसका वो माइनस वन है, that is negative, तो इसमें मैक्सिमम वैल्यू होगी, मिनिमम वैल्यू नहीं होगी। तो इसमें जी एक्स की मैक्सिमम वैल्यू कितनी होगी, फॉर्मूला तो सेम ही होगा, माइनस डी टू अपॉन में फोर ए, बस डी वन की जगह डी टू आ गया। और यहां पर जो मैं ए ले रहा हूं, ए एक्चुअल में कैपिटल ले लेते हैं दोनों में ही, ठीक है। ए मैंने यहाँ पे कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर लेते हैं ना, तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस वन, ठीक है, माइनस वन हो गया, तो ये तो डी टू अपॉन में फोर हो गया, ये तो डी टू अपॉन में फोर हो गया। तो अब वो क्या बोल रहा है आपको कि पी एक्स की मिनिमम वैल्यू, पी एक्स की minimum value is greater than g x की मैक्सिमम वैल्यू से। तो एक काम करते हैं, नेक्स्ट पेज पे कर लेते हैं इसको, ठीक है। तो हमें क्वेश्चन में क्या गिवन है, पी एक्स की minimum value is greater than g x की मैक्सिमम वैल्यू। अच्छा, तो पी एक्स की मिनिमम वैल्यू की अगर मैं बात करूं तो माइनस डी वन अपॉन में फोर आया था, और इसकी वैल्यू की बात करूं तो डी टू अपॉन में फोर आया था। देखिए एक बार, यही था ना, इसकी मिनिमम थी minus d one upon four और इसकी मैक्सिमम थी। अब डी वन मतलब इसका डिस्क्रिमिनेंट है ना, इसका डिस्क्रिमिनेंट। तो अगर मैं डिस्क्रिमिनेंट निकालता हूँ तो b square minus four a c लिखते हैं जरा पीछे, फिर सॉल्व करेंगे आगे। यहाँ पे माइनस अभी मैंने बाहर लगाया हुआ है, तो बी मेरे पास यहाँ पे ए माइनस बी है, minus four into one, one minus a minus b है ये। अच्छा ये फोर से फोर मैंने हटा दिया, ठीक है, greater than, greater than d two की अगर मैं बात करता हूँ, क्रॉस चेक भी कर लेंगे, ठीक है। डी टू की बात करेंगे तो इसका डिस्क्रिमिनेंट लेंगे, अब हम इसका डिस्क्रिमिनेंट होगा b square, b square minus four a c, है ना। तो हमारे पास है ए प्लस बी का whole square b square minus four a आपके पास माइनस वन है और ये भी माइनस में है one plus a plus b, ठीक है, इस तरह से देख लेते हैं, अगर कुछ मिस्टेक हुई तो पूरा गलत हो जाएगा। ठीक है, ठीक है, चलो अब सॉल्व करना रह गया बस। अच्छा अब ऐसा करते हैं ना, ये माइनस इनइक्वालिटी को इफेक्ट करेगा, मैंने माइनस अंदर भेज दिया, ये पॉजिटिव हो गया, four into one minus a minus b, और ये हो गया माइनस ए माइनस बी का होल स्क्वायर। देखते हैं आगे कैसे सॉल्व होगा। यहाँ पर क्या है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर तो है ही, ये हो गया माइनस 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 रहेगा, four times one plus a plus b. बस अब सॉल्व कर लेते हैं, देखते हैं प्रूव हो रहा है नहीं हो रहा, या कुछ मिस्टेक हुई हमारी। Four minus four a minus four b, अच्छा minus a square minus b square plus two a b, पता चल गया ना क्या किया मैंने, साइन चेंज कर दिया, बाहर माइनस था, इधर a square plus b square plus two a b, इधर minus four minus four a minus four b. अच्छा जो सेम साइन वाले हैं वो तो इनइक्वालिटी से हट जाएगा। देखो आपका फोर ए और फोर बी तो एलिमिनेट हो गया, ठीक है, टू ए बी और टू ए बी एलिमिनेट हो गया, तो जो बच गया मैं सिर्फ वो लिख रहा हूँ, फोर बचा, minus a square minus b square बच गया, greater than a square plus b square और माइनस फोर। तो क्या सिचुएशन बनी, हमने फोर और फोर को एक साथ शिफ्ट कर दिया, यहाँ पे टू ए स्क्वायर और टू बी स्क्वायर हो गया। अच्छा टू कॉमन लिया हमने, टू कॉमन ले लिया, इनइक्वालिटी को इस तरह से लिख दिया, a square plus b square less than eight, तो a square plus b square is less than four, और आपको शायद यही प्रूव करना था। ठीक है, समझ आया? बिल्कुल सही। मैक्सिमम वैल्यू मिनिमम वैल्यू की इनइक्वालिटी दे रखी थी, हमने इनइक्वालिटी को सॉल्व किया, डिस्क्रिमिनेंट जैसे निकालते हैं, हमें पता है कि मैक्सिमम वैल्यू अगर ए पॉजिटिव है मिनिमम वैल्यू यहाँ पे अकर करती है, और मैक्सिमम है अगर ए नेगेटिव है तो मैक्सिमम वैल्यू यहाँ पे अकर करेगी। Minus d upon four a तो है, मैक्सिमम मिनिमम दोनों, बस ए के साइन पे हमें पता चलता है कि फंक्शन की मैक्सिमम वैल्यू होगी या मिनिमम वैल्यू होगी, तो ध्यान रखना आपको, ठीक है। चलो देखो ये अच्छा क्वेश्चन था सॉल्व करने के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब एक ये है, दो पार्ट्स है इसमें हमारे पास क्वेश्चन में कि क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल दे दिया, उसमें एक कांस्टेंट ए को इन्वॉल्व कर दिया और कह रहा है स्मॉलेस्ट पॉजिटिव इंटीग्रल वैल्यू बताओ ए की जब फंक्शन पॉजिटिव है। अच्छा फंक्शन पॉजिटिव है, फंक्शन को लिखता हूं मैं आपके लिए पहले, देखते हैं इसमें क्या कॉन्सेप्ट लगेगा। ये हमने फंक्शन लिख दिया जिसमें मुझे क्लियरली दिख रहा है coefficient of x square a is positive. अब केसेस, अगर मुझे बोल रहा है कि ए पॉजिटिव है और फंक्शन पॉजिटिव है, ये कब होता है, ये कौन से केस में होता है? ए पॉजिटिव है तो पैराबोला ऊपर बनेगा और फंक्शन पॉजिटिव है थ्रू आउट तो वो एक ही कंडीशन में पॉसिबिलिटी है यहाँ पे कि जब डी लेस देन जीरो होगा। सही है, पता चली बात, डी लेस देन जीरो होगा। अब डी लेस देन जीरो होगा तो देखिए जरा, ए हमारा यहाँ पे वन था, वन पॉजिटिव है, फंक्शन भी पॉजिटिव होना चाहिए, तो उस केस में डिस्क्रिमिनेंट नेगेटिव होगा नो रियल रूट्स का, तभी वो ऊपर ऊपर रहेगा ग्राफ एक्स एक्सिस से। अब इसका डिस्क्रिमिनेंट निकाला, जैसे मैं ऐसे फॉर्मूला कैपिटल में ले लेता हूँ, b square minus four a c is less than zero. B आपके पास कितना है, minus four a whole square, ठीक है, माइनस फोर टाइम्स ए तो आपका वन है, कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर वन है, कांस्टेंट टर्म आपके पास है complete five a square minus six a less than zero. अच्छा, अब इसको सॉल्व करने की कोशिश करिए, सिक्सटीन ए स्क्वायर है, sixteen a square minus four times five a square minus six a less than zero. अच्छा, यहाँ पे क्या मैंने फोर कॉमन ले लिया पूरे में से, तो ये बच गया फोर ए स्क्वायर, ये बन गया minus five a square plus six a. अच्छा, पॉजिटिव नंबर से अगर मैं डिवाइड कर दूं दोनों साइड इनइक्वालिटी पे कोई फर्क नहीं पड़ता, फोर तो हट गया, तो फाइनल मेरे पास आ गया minus a square minus a square plus six a. लेकिन फिर इनइक्वालिटी में मैंने आपको लास्ट लेक्चर में ही बताया था कि कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर आपका पॉजिटिव होना चाहिए अगर आप इनइक्वालिटी का रूल लगाना चाह रहे हो। लास्ट लेक्चर में हमने क्वाड्रेटिक इनइक्वालिटी को सॉल्व करना सीखा था ना, वो एक बार पक्का कर लेना क्योंकि बार बार यूज होगा कॉन्सेप्ट को। हमने यहाँ पे क्या किया, माइनस कॉमन लिया या माइनस से मल्टीप्लाई कर दिया, आपको पता है इनइक्वालिटी चेंज हो गई क्योंकि कोफिशिएंट ऑफ ए स्क्वायर मैं पॉजिटिव बनाना चाहता था। फिर हमने कॉमन ले लिया फैक्टर, तो क्या करने इसके। अब ये इनइक्वालिटी क्या है, लास्ट लेक्चर में हमने क्या बात की थी, रिपीट कर देता हूं मैं, कि आपको दिख रहा है एक फैक्टर ए है, एक ए माइनस सिक्स है, तो ए की वैल्यू एक बार क्या हुई जीरो और एक बार ये हो गई सिक्स। अगर ग्रेटर देन जीरो की इनइक्वालिटी होती है तो हमारे पास जो सोल्यूशन होता है इस इनइक्वालिटी का वो आउटसाइड द इंटरवल होता है, जिसमें जीरो और सिक्स इंक्लूड नहीं होगी क्योंकि स्ट्रिक्ट इनइक्वालिटी है। आउटसाइड द इंटरवल मतलब ये जीरो से कम सिक्स से ज्यादा ए की वैल्यू, ए की वैल्यू जीरो से कम और ए की वैल्यू सिक्स से ज्यादा। अब देखो क्वेश्चन की क्या डिमांड है कि आप सबसे छोटी पॉजिटिव इंटीग्रल वैल्यू दो। अब देखो ये ए नेगेटिव जीरो, इसको तो क्रॉस कर दो क्योंकि ये तो नेगेटिव इंटीजर दे रहा है, और सिक्स से बड़ा इंटीजर एकदम नेक्स्ट इंटीजर कौन सा होगा सेवन, तो seven is the smallest positive integral value of a इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में। समझ गए आप? ठीक है, एफ एक्स हमारा पॉजिटिव कब होगा जब डिस्क्रिमिनेंट लेस देन जीरो, उसमें क्वाड्रेटिक इनइक्वालिटी भी लगा लिया हमने और कर दिया सॉल्व इसमें। ठीक है, अब आपको इसके बी पार्ट में भी है एक हमारे पास क्वेश्चन। बी पार्ट में क्या कहता है कि आप लार्जेस्ट डिस्टेंस बताओ between the roots of f x equal to zero. अब एफ एक्स था क्या, फिर आगे बात करते हैं। एफ एक्स था मेरे पास x square minus four a x plus five a square minus six a. कहता है इस इक्वेशन के जो दो रूट्स है ना उनके बीच का लार्जेस्ट डिस्टेंस आप बताओ। अब आगे ना मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू मतलब रेंज की बात करने की कोशिश कर रहा है ये, तो आपको पता तो है कि इसके क्वाड्रेटिक के दो रूट्स होते हैं अल्फा और बीटा।
ठीक है, अब उन दोनों के बीच का डिस्टेंस अगर बोल रहा है, देखो डिस्टेंस का मतलब क्या हुआ, आप लॉजिक लगाते हैं। देखो यहाँ पे मान लो अल्फा है, ये बीटा है। अब अगर मैं ओरिजिन से काउंट करूं, मान लो ये टू है, ये फाइव है, तो इनके बीच का डिस्टेंस क्या हुआ, minus five minus two three. तो अगर वो डिस्टेंस की बात कर रहा है, डिस्टेंस की बात, तो इसका मतलब मोड में अल्फा माइनस बीटा की बात कर रहा है वो। अच्छा मोड क्यों लगाया, क्योंकि अल्फा बीटा कौन सी वैल्यू बड़ी है कौन सी छोटी है मुझे नहीं पता, तो मोड में अल्फा माइनस बीटा ताकि डिस्टेंस पॉजिटिव ही आए, डिफरेंस चाहे जैसा भी हो। अब अल्फा माइनस बीटा का मोड हमने कैसे सॉल्व किया हुआ, under root alpha plus beta whole square minus four alpha beta, ये फॉर्मूला हमने बहुत बार यूज किया हुआ है। अब इस क्वाड्रेटिक को देखते हुए अल्फा प्लस बीटा कितना है, sum of roots minus b upon a, तो माइनस माइनस प्लस हो गया ये फोर ए बाय वन, ठीक है, four a by one, four a रहेगा, और minus four alpha beta is c upon a, तो फाइव ए स्क्वायर माइनस में सिक्स ए, ये सिचुएशन चल रही है अभी, ठीक है, डिस्टेंस है आपके पास। अब यहाँ पे आपके पास आ गया sixteen a square minus twenty a square, और ये आपके पास आ गया ट्वेंटी फोर ए, ठीक, सॉल्व करो अभी, minus four a square plus twenty four a, ठीक है। अच्छा, distance can not be negative, अभी इसको हम सिंप्लीफाई कर रहे हैं, देखते हैं क्या रहती है इसके अंदर सिचुएशन। डिस्टेंस हमारे पास जो चल रहा है मॉड अल्फा माइनस बीटा, उसकी वैल्यू आ चुकी है। मैंने माइनस फोर अगर कॉमन ले लिया तो ये आ जाएगा a square minus six a. देखो मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू की बात कर रहा है, जहाँ पे अभी क्वाड्रेटिक कंप्लीट नहीं है। आप एक काम करो, इसको completing the square method apply कर दो इसमें, क्योंकि रूट भी है ना, तो इसके अंदर वो जो पुराना फॉर्मूला था minus d upon four a लगाना चाहो लगा सकते हो, पर ऑल्टरनेटिव वे में आपको सिखा रहा हूँ। इसमें एक ऑल्टरनेटिव वे ये भी है कि आपने क्या करा, within the bracket completing the square लगा दिया। कैसे लगाया, ए का कोफिशिएंट कितना है, सिक्स है, उसको हमने हाफ किया तो सिक्स का हाफ थ्री हो गया, उसका स्क्वायर किया नाइन हो गया। तो हम जनरली क्या करते हैं, वो नाइन, वो नाइन हम ऐड और सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। अच्छा, एडिशन वाला तो हम यूज करेंगे ब्रैकेट में, और जो सब्ट्रैक्शन वाला है वो हम बाद में देखते हैं कैसे मैनेज होगा। तो यहाँ पे क्या हो गया, ये पूरा क्या बन गया, ए माइनस थ्री का होल स्क्वायर, और ये हो गया माइनस नाइन। अच्छा, इसके बाद अब इसके बाद देखो माइनस फोर माइनस नाइन कितना हो गया, प्लस थर्टी सिक्स, तो उसको अब आगे लिख दो minus four times a minus three का होल स्क्वायर। ये डिस्टेंस चल रहा है अभी। अब देखो आप बताओ इसमें मैक्सिमम डिस्टेंस कब होगा, जब ये वाली वैल्यू जीरो होगी तभी तो मैक्सिमम डिस्टेंस बता पाओगे आप, है ना। ये वैल्यू जीरो होगी क्योंकि माइनस हो रही है वैल्यू, अगर कुछ माइनस होगा ही नहीं तो मैक्सिमम वैल्यू आ जाएगी, और अगर मान लो माइनस हुई कोई पॉजिटिव वैल्यू आ रही है तो ये वैल्यू को कम कर देगा थर्टी सिक्स को। तो मैं अगर ए को थ्री ले लूं, एट ए की वैल्यू थ्री, डिस्टेंस कितना हो जाएगा, under root thirty six minus zero, that means six. तो अगर मैं बात करूं दोनों रूट्स के बीच का मैक्सिमम डिस्टेंस कितना है, आप बोलोगे सिक्स यूनिट्स। सिक्स यूनिट्स आ गया जब इस क्वेश्चन में जो ए है वो थ्री है तब। हुआ क्लियर? ये कॉन्सेप्ट है इसमें, देखो रेंज का। ठीक, इसमें अब और क्या है, हाँ सेकंड टाइप छोटा सा ही है, दो क्वेश्चन है बस इसके। हमने रेंज देख ली थी जब x belongs to real number, x के लिए कुछ भी हो, लेकिन अब क्या कह रहा है कि रेंज बताओ रिस्ट्रिक्टेड डोमेन में, कि आपके पास फिर से वही क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन, लेकिन बोल दिया कि x particular किसी इंटरवल में है, two comma three, two comma five, one comma ten, कुछ भी हो सकता है, जितना भी बड़ा वो डोमेन दे सकता है। कह रहा उस फंक्शन के अंदर आपको मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू बतानी है फंक्शन की। तो देखो आप क्या करोगे इस बार, जो ये इंटरवल दिया हुआ है आप पहले डी रख के देखोगे फंक्शन में, फिर आप ई रख के देखोगे फंक्शन में, और जो वर्टेक्स था ना मैक्सिमम मिनिमम वाला, याद है वर्टेक्स क्या था, minus b upon two a और minus d upon four a. वो कहता है कि भाई इस फंक इस x की वैल्यू पे देखो, यहाँ पे ये x की वैल्यू है, ये x की वैल्यू है, आपने रख के देखी दो फंक्शन की वैल्यू आ गई। कह रहा है ये जो वर्टेक्स वाला कंपोनेंट है x equal to minus b upon two a, अगर ये इस इंटरवल के अंदर लाई कर रहा है तो उस पर भी फंक्शन की वैल्यू चेक कर लो और उन सब में से चूज कर लो कौन सी सबसे बड़ी है कौन सी सबसे छोटी वैल्यू है। अच्छा बाई चांस ये वैल्यू इस इंटरवल के बीच में नहीं आ रही तो आप उसको छोड़ दो, उसे कंसिडर मत करो, समझे? तो उस इंटरवल में फिर हम नहीं देखेंगे। मैं क्वेश्चन कराता हूं आपको, आइडिया लगेगा, ऐसे थ्योरी से तो नहीं बात बनेगी। जैसे ये दे दिया क्वेश्चन हमें, इस बार एफ एक्स वही सेम क्वेश्चन है लेकिन एक इंटरवल डिफाइन कर दिया। हमें फंक्शन की मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू बतानी है। हमने एफ एक्स कंसिडर किया two x square minus three x plus two. तो सबसे पहले आप इसमें क्या करोगे, जो वर्टेक्स है आपका वो आप कैलकुलेट कर लो, minus b upon two a. तो बी आपके पास माइनस थ्री है, ए आपके पास टू है, तो वैल्यू आ गई थ्री बाय फोर, ये थ्री बाय फोर आ गई। अब आप क्या करोगे, फंक्शन का पहला एंड पॉइंट जो इंटरवल में आप इंटरवल का पहला एंड पॉइंट फंक्शन में पुट करके देखोगे, फंक्शन एट जीरो क्या आएगा, two into zero square minus three into zero plus two, value two आ गई। फिर function at three by four रख के देख लो आप, two into three by four का square minus three into three by four plus two, तो इसको सॉल्व किया तो ये आ गया आपका two into nine by sixteen minus nine by four plus two. अच्छा ये तो टू से सिक्सटीन आपका नाइन बाई एट हो गया, minus nine by four plus two, LCM ले लिया हमने eight, nine minus eighteen plus sixteen, ठीक है ना, सिक्सटीन हो गया आपका। तो ये आपके पास आ गया माइनस नाइन तो फंक्शन एट थ्री बाय फोर कितनी बन गई आपके पास value, seven by four, seven by four है ना। यहाँ पे आपके पास seven by seven by eight, sorry seven by eight. अब लास्ट एक आपके पास टू पे भी निकालनी है वैल्यू, फंक्शन है टू पे, तो two into two square minus three into two plus two, तो ये eight minus six plus two ये फोर आ गई। तो आप देखो ना इन सब में वर्टेक्स इसके बीच में लाई कर रहा था, वर्टेक्स आपका जो था थ्री बाय फोर वो इस इंटरवल के बीच में लाई कर रहा था, तो हमने उस पर भी वैल्यू निकाली। अगर वर्टेक्स लाई नहीं करेगा तो उस पर वैल्यू ही नहीं निकालेगा मैक्सिमम मिनिमम के लिए। अभी हम देखेंगे इसमें से फंक्शन थ्री बाय फोर जो मैं निकाल रहा हूं और लास्ट ये जो निकाली, इन सब में मैक्सिमम वैल्यू फोर आ रही है, है ना, और मिनिमम वैल्यू सेवन बाय एट आ रही है। फंक्शन की मिनिमम वैल्यू वर्टेक्स पे है सेवन बाय एट और फंक्शन की मैक्सिमम वैल्यू कितनी है फोर। क्लियर हुआ? ये अगर रिस्ट्रिक्टेड डोमेन है तो आप ऐसे करोगे, वर्टेक्स भी चेक करोगे। एक लास्ट क्वेश्चन और देख लो, जैसे ट्रिग्नोमेट्री में कई बार क्वेश्चन आ जाता है। यहाँ पे रेंज पूछ ली three minus two sine square theta minus sine theta. अच्छा देखो साइन थीटा का रेंज आप ऑलरेडी जानते हो, आपको क्वाड्रेटिक का रेंज बताना है। आप यहाँ पे क्या करोगे, एक्स ले लो साइन थीटा, और साइन थीटा को तो आप जानते हो it belongs to minus one से वन क्लोज्ड इंटरवल, मतलब अगर मैं जो एक्स लूंगा वो माइनस वन से वन के बीच में आना चाहिए। तो y अगर मैं एक्सप्रेशन चेंज करूं three minus two x square minus में सिक्स एक्स, तो उसमें x belongs to minus one से वन, तो बन गया ना ये रेंज ऑफ रिस्ट्रिक्टेड डोमेन, है ना। अब आपको क्या करना है, आपको पहले इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखो minus two x square minus six x plus three. आप इसका वर्टेक्स देखो, आप इसका वर्टेक्स अगर देखते हो, वर्टेक्स का एक्स कोऑर्डिनेट जो होता है x equal to minus b upon two a, b कितना है माइनस सिक्स और ए कितना है माइनस टू, तो ओवरऑल कितना आ गया ये आपके पास नेगेटिव थ्री बाय फोर, है ना, नेगेटिव थ्री बाय फोर हो गया, three by two sorry three by two यहाँ पर हम्म थ्री बाय टू हो गया आपका। अब आप देखोगे माइनस थ्री बाय टू का मतलब क्या, minus one point five which does not belongs to minus one से वन। तो आपको इस वर्टेक्स को इस बार चेक ही नहीं करना, आप सिर्फ एंड पॉइंट पे देखोगे मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू। अगर वर्टेक्स की वैल्यू इंटरवल के बीच में है तो उसको हम इंक्लूड करते हैं चेकिंग में, अदरवाइज करेंगे नहीं, इस पर फंक्शन की वैल्यू निकालेगा ही नहीं। अब हमारा काम क्या रह गया, फंक्शन की वैल्यू माइनस वन पे निकालना, ठीक है। अच्छा फंक्शन हमारा क्या है, यही तो है फंक्शन वाई, तो यहां पर minus two minus one square minus six minus one plus three, तो आपके पास क्या सिचुएशन बनी, minus two plus six plus three, तो ये आपका सेवन आ गया। और फंक्शन एट वन अगर हम बात करें, minus two one square minus six into one plus three, तो ये आ गया minus two minus six plus three, तो वैल्यू कितनी आ गई आपके पास माइनस फाइव। तो आपको साफ दिख रहा है कि फंक्शन की मैक्सिमम वैल्यू कितनी है सेवन और फंक्शन की मिनिमम वैल्यू कितनी है माइनस फाइव। वर्टेक्स को हमने इंक्लूड किया ही नहीं।
क्लियर हो गया? तो एक टॉपिक आपका रैशनल एक्सप्रेशंस का रह गया इसमें और लोकेशन ऑफ रूट्स और क्वाड्रेटिक आपका कंप्लीट। ठीक है, मेंस एडवांस के लिए सारा टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा ये। आप इनकी प्रैक्टिस करो, बाकी नेक्स्ट लेक्चर मिलते हैं। Thank you.